नमस्कार, विजन आईएएस के न्यूज़ टुडे के इस अंक में आप सभी का स्वागत है। इस अंक में हम आपके लिए लेकर आए हैं यूपीएससी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण कुछ अहम खबरें। इस अंक के साथ मैं हूँ दिव्या सिंह।
आइए सबसे पहले बात करते हैं इस अंक की हेडलाइंस के बारे में। देश में लोक अदालतों ने एक दिन में 25 लाख से ज्यादा विवादों का निपटान किया। भ्रष्टाचार के खिलाफ संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन के 20 वर्ष पूरे हुए। 2013-14 से अब तक स्वयं सहायता समूहों को सात लाख अड़सठ हजार करोड़ रुपए के ऋण दिए जा चुके हैं। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन का COP-28 पहले ग्लोबल स्टॉकटेक को अपनाने के साथ संपन्न हुआ। कौशल विकास करने वाली उन्नति फाउंडेशन सोशल स्टॉक एक्सचेंज पर सूचीबद्ध होने वाला पहला गैर सरकारी संगठन बना। और विश्व स्वास्थ्य संगठन ने सड़क सुरक्षा पर वैश्विक स्थिति रिपोर्ट 2023 जारी की। इस अंक की सबसे पहली खबर, देश में लोक अदालतों ने एक दिन में 25 लाख से ज्यादा विवादों का निपटान किया। ये खबर न्यायपालिका से संबंधित है और न्यायपालिका की अगर हम बात करें तो सबसे पहला जो मुद्दा सामने आता है वो ये है कि भारत में न्याय में देरी होती है और इसका मेजर रीजन ये है कि बहुत सारे केसेस अभी भी अदालतों में पेंडिंग हैं और ऐसे में न्यायपालिका पर काफी बोझ है। तो इसके लिए एक आसान तरीका निकाला गया है, वो है एडीआर यानी अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिड्रेसल। लोक अदालत एक वैकल्पिक विवाद निवारण तंत्र यानी अल्टरनेटिव डिस्प्यूट रिड्रेसल मैकेनिज्म है। एडीआरएम में पारंपरिक जो अदालती प्रणाली है उसके बाहर जाकर केसेस को सुलझाया जाता है और उसके लिए कई तरीके हैं। इस तंत्र ने न्यायपालिका पर मुकदमे के बोझ को कम करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। साथ ही इससे विवादों को हल करने के लिए कम खर्चे में जल्दी और ज्यादा सौहार्दपूर्ण तरीके से न्याय दिया जा सकता है। लोक अदालतों से संबंधित मुख्य तथ्यों की अगर हम बात करें तो इनका गठन विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सतासी के तहत किया जाता है। इनका गठन अलग-अलग स्तरों पर किया जाता है, यानी राष्ट्रीय लोक अदालत, राज्य प्राधिकरण स्तर, उच्च न्यायालय स्तर, जिला न्यायालय स्तर और तालुका स्तर। राष्ट्रीय स्तर की लोक अदालतें नियमित अंतराल पर आयोजित की जाती हैं। इस स्तर पर एक ही दिन में पूरे देश में लोक अदालतें आयोजित की जाती हैं। मोबाइल लोक अदालतों का भी आयोजन किया जाता है। लोक अदालतें न्यायालयों में लंबित विवाद या मामलों या मुकदमे से पहले के चरण के मामलों की सुनवाई करते हैं। इसके अधिकार क्षेत्र में आने वाले मामले हैं सिविल मामले, वैवाहिक विवाद, भूमि विवाद, बंटवारा या संपत्ति संबंधी विवाद, श्रम विवाद आदि और ऐसे मामले जो गंभीर प्रकृति के नहीं होते हैं। लोक अदालतों को वही शक्तियां प्राप्त हैं जो सिविल प्रक्रिया संहिता के तहत किसी सिविल न्यायालय को मिली हुई हैं। इसके निर्णय अंतिम होते हैं और सभी पक्षों पर बाध्यकारी होते हैं। इन निर्णयों के खिलाफ किसी भी न्यायालय में कोई अपील नहीं की जा सकती है। भारत के अन्य प्रमुख वैकल्पिक विवाद निवारण तंत्र हैं विवाचन यानी पंचाट, आर्बिट्रेशन, ये अर्ध न्यायिक कार्रवाई करता है और इसके निर्णय बाध्यकारी होते हैं। इसके अलावा मध्यस्थता यानी मीडिएशन, इसमें स्वैच्छिक और सहमति के आधार पर निर्णय लिया जाता है। सुलह यानी कंसीलिएशन, इसके तहत सुलहकर्ता पक्षों को पारस्परिक रूप से संतोषजनक सहमति आधारित समझौते तक पहुंचने में सहायता करता है और इसके निर्णय गैर बाध्यकारी होते हैं। अगला टॉपिक है भ्रष्टाचार के खिलाफ संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन के 20 वर्ष पूरे हुए। UNCAC यानी भ्रष्टाचार के खिलाफ संयुक्त राष्ट्र कन्वेंशन पर 9 दिसंबर 2003 को मैक्सिको में हस्ताक्षर किए गए थे। ये कन्वेंशन 2005 में लागू हुआ था। UNCAC के मुख्य बिंदुओं पर अगर हम नजर डालें तो ये भ्रष्टाचार के खिलाफ कानूनी रूप से बाध्यकारी एकमात्र सार्वभौमिक कन्वेंशन है। 190 देश इसके पक्षकार हैं, जिसमें भारत भी शामिल है। इसमें भ्रष्टाचार के अलग अलग रूप शामिल हैं, जिसमें रिश्वतखोरी, किसी के प्रभाव में आकर कार्य करना, पद का दुरुपयोग और निजी क्षेत्र में भ्रष्टाचार की विविध गतिविधियां शामिल हैं। इस कन्वेंशन में पांच मुख्य पद्धतियां शामिल हैं, जैसे रोकथाम संबंधी उपाय, इसके तहत भ्रष्टाचार से निपटने वाली संस्थाओं की स्थापना करना इत्यादि शामिल है। अपराधीकरण और कानून लागू करने के लिए देशों द्वारा भ्रष्टाचार के कृत्य को अपराध की श्रेणी में शामिल करना और इसकी रोकथाम के लिए कानून लागू करना है। ये कन्वेंशन अंतर्राष्ट्रीय सहयोग पर बल देता है। इसके तहत देश भ्रष्टाचार से निपटने के लिए एक दूसरे की कानूनी सहायता करने के लिए बाध्य हैं। इसके अलावा इसमें एसेट्स की रिकवरी का भी प्रावधान है। एसेट्स को उसके वास्तविक स्वामी को वापस लौटाना होगा। साथ ही तकनीकी सहायता के लिए और सूचनाओं के आदान प्रदान का भी सिद्धांत है। ड्रग्स और अपराध पर संयुक्त राष्ट्र कार्यालय यूएनओडीसी कन्वेंशन का संरक्षक है। यूएनओडीसी इस कन्वेंशन के पक्षकार देशों के सम्मेलन के सचिवालय के रूप में भी काम करता है। पक्षकार देशों का सम्मेलन इस कन्वेंशन के लिए नीतियां बनाने वाला मुख्य अंग है। इसकी बैठक हर दो साल में आयोजित होती है। इस बैठक में संकल्पों को अपनाया जाता है और साथ ही कार्यों को संपन्न करने के लिए निर्णय लिए जाते हैं। UNCAC की सफलता ये है कि ये भ्रष्टाचार से निपटने के लिए एक व्यापक फ्रेमवर्क प्रदान करता है। इसकी अभिपुष्टि विश्व के लगभग सभी देशों ने की है। इसका समीक्षा तंत्र भ्रष्टाचार रोधी ठोस उपायों को लागू कर रहा है। इसने भ्रष्टाचार रोधी नए संस्थानों की स्थापना और नई नीतियां बनाने में योगदान दिया है। UNCAC से संबंधित कई मुद्दे हैं, जैसे कि UNCAC भ्रष्टाचार को स्पष्ट रूप से परिभाषित नहीं करता है। भ्रष्टाचार रोधी कानूनों, संस्थानों और उनके प्रभावों में कोई तालमेल नहीं है। UNCAC समीक्षा प्रक्रिया में सिविल सोसाइटी को शामिल करने की जरूरत नहीं होती है। इससे भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई कमजोर पड़ जाती है। 2013-14 से अब तक स्वयं सहायता समूहों को सात लाख अड़सठ हजार करोड़ रुपए के ऋण दिए जा चुके हैं। स्वयं सहायता समूह बैंक लिंकेज कार्यक्रम पहल ने स्वयं सहायता समूहों के लिए ऋण की सुविधा प्रदान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। इस पहल की शुरुआत उन्नीस में राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक ने की थी। इस पहल का उद्देश्य समाज के गरीब और कमजोर वर्ग को वित्तीय सेवाएं उपलब्ध कराना है। इसके मुख्य घटक हैं बैंक खातों के माध्यम से स्वयं सहायता समूहों को क्रेडिट लिंकेज प्रदान करना, स्वयं सहायता समूहों को ऋण उपलब्ध कराने के लिए बैंकों के शाखा प्रबंधकों को प्रोत्साहित करना, बैंकों की ग्रामीण शाखाओं में बैंक सखियों की नियुक्ति करके स्वयं सहायता समूहों की मदद करना और समुदाय आधारित पुनर्भुगतान तंत्र को विकसित करना। स्वयं सहायता समूह एक स्वैच्छिक, छोटा और अनौपचारिक समूह होता है। आमतौर पर इसमें मैदानी क्षेत्रों में 10 से 20 व्यक्ति और पहाड़ी क्षेत्रों में या कम आबादी वाले क्षेत्रों में 5 व्यक्ति शामिल होते हैं। ये समूह अपने सदस्यों के बीच बचत की आदत को बढ़ावा देते हैं, साथ ही समूह के सदस्यों के लाभ के लिए संसाधन जुटाते हैं और उनका प्रबंधन करते हैं। स्वयं सहायता समूहों द्वारा कई बदलाव लाए गए हैं, जैसे कि इन्होंने ग्रामीण क्षेत्रों में उद्यमिता संस्कृति को बढ़ावा दिया है। ये सामाजिक समानता और लैंगिक समानता को प्रोत्साहित करते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि ज्यादातर समूह महिलाएं चला रही हैं। केरल की कुदुम्बश्री और महिला आर्थिक विकास मंडल महाराष्ट्र इसके मुख्य उदाहरण हैं। स्वयं सहायता समूह अपने सदस्यों को व्यवसायों को जारी रखने के लिए सूक्ष्म ऋण भी उपलब्ध कराते हैं। हालांकि इन समूहों द्वारा कई समस्याओं का सामना किया जा रहा है, जैसे कि सदस्यों में उचित प्रशिक्षण और कौशल विकास का अभाव है। मौजूदा पितृसत्तात्मक मानसिकता महिलाओं की भागीदारी को सीमित करती है। स्वयं सहायता समूह के लिए शुरू की गई और भी कई पहलें हैं, जैसे दीनदयाल अंत्योदय राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन डे NRLM। ये सक्षम केंद्र स्वयं सहायता समूहों को वित्तीय सेवाओं के वितरण की सुविधा देते हैं। इसमें शामिल है स्टार्टअप ग्राम उद्यमिता कार्यक्रम। ये स्वयं सहायता समूहों को ग्रामीण स्तर पर गैर कृषि उद्यम स्थापित करने में सक्षम बनाता है। इसके अलावा महिला किसान सशक्तिकरण परियोजना चलाई गई है। हाल ही में स्वयं सहायता समूहों की महिला सदस्यों को आत्मनिर्भर बनाने के उद्देश्य से लखपति दीदी योजना शुरू की गई है। और अगली खबर UNFCCC से है। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क कन्वेंशन UNFCCC का COP-28 पहले ग्लोबल स्टॉकटेक को अपनाने के साथ संपन्न हुआ। ग्लोबल स्टॉकटेक एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से पक्षकार देश पेरिस समझौते के लक्ष्यों को पूरा करने की दिशा में अपनी सामूहिक प्रगति का आकलन करते हैं। दरअसल ये जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए किए जा रहे उपायों के प्रभावों का मापन करता है। जलवायु परिवर्तन पर पेरिस समझौते में ग्लोबल स्टॉकटेक का प्रावधान किया गया था। इसके तहत पक्षकार देशों को पहली बार 2023 में और फिर हर पाँच साल में लक्ष्य प्राप्ति की दिशा में अपनी प्रगति का आकलन करना है। पहले ग्लोबल स्टॉकटेक के मुख्य बिंदुओं पर अगर हम नजर डालें तो इसके तहत वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में कमी लाई जाएगी। 2019 के स्तर की तुलना में 2030 तक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में 43% कटौती करने की जरूरत है। स्टॉकटेक के मुताबिक पक्षकार देश अपने पेरिस समझौते के लक्ष्यों को प्राप्त करने की सही राह पर अभी भी नहीं है। स्टॉकटेक में जीवाश्म ईंधन से ट्रांजिशन की बात कही गई। पहली बार पक्षकार देश जीवाश्म ईंधन के स्थान पर हरित ईंधन को अपनाने की दिशा में आगे बढ़ने पर सहमत हुए। साथ ही वे न्याय संगत और समानतापूर्ण तरीके से 2050 तक नेट जीरो उत्सर्जन लक्ष्य हासिल करने पर भी सहमत हुए। इसके अलावा अनुकूलन पर वैश्विक लक्ष्य फ्रेमवर्क पर सहमति बनी। ये अनुकूलन लक्ष्यों और उन्हें प्राप्त करने के लिए जरूरी वित्त, प्रौद्योगिकी और क्षमता निर्माण के लिए समर्थन की जरूरत पर वैश्विक सहमति को दर्शाता है। इसके अलावा ग्लोबल स्टॉकटेक में 2030 तक नवीकरणीय ऊर्जा की वैश्विक स्थापित क्षमता को तीन गुना करने का उल्लेख किया गया है। 2030 तक ऊर्जा दक्षता में सुधार की वैश्विक औसत वार्षिक दर को दो गुना करने का प्रयास किया जाएगा। अनअबेटेड कोयला बिजली संयंत्रों को चरणबद्ध तरीके से बंद करने के प्रयासों में तेजी लाई जाएगी। अनअबेटेड कोयला बिजली संयंत्र उन ताप संयंत्रों को कहा जाता है जो carbon capture utilisation and storage जैसी उत्सर्जन कम करने वाली तकनीक का उपयोग नहीं करते हैं।
आपको बता दें कि 2024 में कॉप 29 अजरबैजान में होगा।
और 2025 में कॉप 30 ब्राजील में होस्ट किया जाएगा। और आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। कौशल विकास करने वाला उन्नति फाउंडेशन सोशल स्टॉक एक्सचेंज पर सूचीबद्ध होने वाला पहला गैर सरकारी संगठन बना है। सोशल स्टॉक एक्सचेंज stock exchange का ही एक अलग सेगमेंट है। ये सामाजिक उद्यमों को स्टॉक एक्सचेंज के जरिए जनता से धन जुटाने में मदद करता है। एक सामाजिक उद्यम के रूप में मान्यता प्राप्त करने के लिए एक संगठन को कई मानदंड पूरे करने होते हैं, जैसे कि पिछले तीन वर्षों के औसत व्यय का कम से कम सड़सठ प्रतिशत हिस्सा आबादी के सदस्यों को पात्र गतिविधियां प्रदान करने के लिए खर्च किया गया हो। इस लक्षित आबादी में शामिल है आबादी का वो हिस्सा जिसे अब तक सरकारी सेवाओं का बहुत कम लाभ मिला है, या फिर वो हिस्सा जो कम विशेषाधिकार प्राप्त है। वे क्षेत्र आबादी के मामले में जिन्होंने केंद्र या राज्य सरकारों की विकास योजनाओं में खराब प्रदर्शन किया है। इसके अलावा लाभ कमाने वाले सामाजिक उद्यम और लाभ नहीं कमाने वाले संगठन सामाजिक उद्देश्यों से सोशल स्टॉक एक्सचेंज के जरिए धन जुटा सकते हैं। धन और भी कई तरीकों से जुटाया जा सकता है, जैसे एनपीओ के मामले में, यानी कि लाभ नहीं कमाने वाले संगठनों के मामले में ये म्यूचुअल फंड्स के माध्यम से दान देकर और zero coupon zero principal bond जारी करके भी जुटाया जा सकता है। साथ ही जीरो कूपन जीरो प्रिंसिपल को केवल सोशल स्टॉक एक्सचेंज पर पंजीकृत एनपीओ ही जारी कर सकता है। इन बॉन्ड्स की एक विशेष अवधि होती है। Zero coupon zero principal bond की परिपक्वता अवधि पर मूलधन का भुगतान नहीं किया जाता है। लाभ कमाने वाले सामाजिक उद्यमों यानी एफपीईज के मामले में इक्विटी और डेब्ट इंस्ट्रूमेंट जारी करके भी धन जुटाया जा सकता है। सोशल स्टॉक एक्सचेंज सामाजिक क्षेत्र और लोगों के बीच विश्वास को बढ़ाता है, ये कम नहीं होने देता है। साथ ही एनपीओज के कामकाज में पारदर्शिता को बढ़ावा देता है और रिपोर्टिंग संबंधी मानकों को मजबूत करता है। इसके अलावा निजी क्षेत्र की भागीदारी का लाभ उठाकर सरकार पर बोझ कम करता है। ऐसे उद्यम जो सामाजिक उद्यम के रूप में मान्यता के लिए पात्र नहीं है वो है कॉरपोरेट फाउंडेशन, राजनीतिक या धार्मिक संगठन या गतिविधियां, पेशेवर या व्यापार संघ और किफायती आवास को छोड़कर अवसंरचना और हाउसिंग कंपनियां।
विश्व स्वास्थ्य संगठन ने सड़क सुरक्षा पर वैश्विक स्थिति रिपोर्ट 2023 जारी की। ये रिपोर्ट 2010 से 2021 के बीच सड़क सुरक्षा की दिशा में हुई प्रगति के आकलन पर आधारित है। साथ ही ये सड़क सुरक्षा पर संयुक्त राष्ट्र कार्रवाई के दूसरे दशक 2021-2030 के लक्ष्य को पूरा करने के प्रयासों के लिए बेसलाइन भी निर्धारित करती है। कार्रवाई दशक के तहत 2030 तक सड़क दुर्घटनाओं में होने वाली मौतों को कम करके आधा करने का लक्ष्य रखा गया है। इस रिपोर्ट में ये कहा गया है कि 2010 के बाद से सड़क दुर्घटनाओं में प्रति एक लाख की जनसंख्या पर वैश्विक मृत्यु दर में 16 प्रतिशत की कमी आई है। आपको बता दें कि इस रिपोर्ट के मुताबिक विश्व में सड़क दुर्घटनाओं के कारण होने वाली प्रत्येक 10 में से 9 मौतें निम्न और मध्यम आय वाले देशों में होती हैं। 2022 तक सड़क दुर्घटनाओं के लिए जिम्मेदार पाँच मुख्य जोखिम कारकों में से कम से कम एक कारक पर WHO सर्वोत्तम पद्धतियों पर 140 देशों ने कानून बनाए हैं। 131 देशों में वाहनों के लिए थर्ड पार्टी लायबिलिटी इंश्योरेंस अनिवार्य करने वाला राष्ट्रीय कानून लागू है। सड़क सुरक्षा के लिए किए जा सकने वाले उपाय हैं। मल्टी मॉडल परिवहन का उपयोग बढ़ाने के लिए कानून, नीतियाँ, योजनाएँ और रणनीतियाँ बनानी और लागू करनी चाहिए। इसके अलावा नियमित रूप से सड़क सुरक्षा का निरीक्षण और ऑडिट करना चाहिए। वाहनों के लिए न्यूनतम सुरक्षा मानक तय किए जाने चाहिए। वाहनों की गति को निर्धारित सीमा के भीतर बनाए रखने के लिए ठोस कार्रवाई की जानी चाहिए और सड़क पर उपयोग करने वालों के यातायात संबंधी व्यवहार पर कानून बनाना चाहिए। साथ ही ड्राइविंग करते समय ध्यान भटकाने वाली अन्य गतिविधियों की रोकथाम के लिए कानून बनाए जाने चाहिए। सड़क सुरक्षा के लिए भारत द्वारा कई पहलें की गई, जैसे कि सड़क दुर्घटनाओं के लिए जिम्मेदार ब्लैक स्पॉट्स की पहचान करने और उन स्थानों पर पर्याप्त सुरक्षा उपाय करने को उच्च प्राथमिकता दी जाती है। मोटर वाहन संशोधन अधिनियम 2019 के तहत यातायात संबंधी नियमों के उल्लंघन के लिए जुर्माने की राशि को बढ़ा दिया गया है। भारतीय सड़क सुरक्षा अभियान की शुरुआत की गई। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने सड़क सुरक्षा के लिए फोर ईज रणनीति तैयार की है। फोर ईज हैं एजुकेशन, इंजीनियरिंग, एनफोर्समेंट और इमरजेंसी यानी आपातकालीन देखभाल। सड़क दुर्घटनाओं के लिए जिम्मेदार पाँच मुख्य जोखिम कारक हैं। तेज गति से वाहन चलाना, शराब पीकर गाड़ी चलाना, मोटरसाइकिल चलाते समय हेलमेट का उपयोग न करना, सीट बेल्ट का उपयोग न करना, बच्चों के लिए विशेष सुरक्षा उपकरणों का उपयोग नहीं करना। और आइए बात करते हैं कुछ अन्य महत्वपूर्ण सुर्खियों के बारे में। मुद्रा का अवमूल्यन, करेंसी डिवैल्यूएशन। अर्जेंटीना ने आर्थिक संकट से निपटने के लिए अपनी मुद्रा अर्जेंटाइन पेसो का अवमूल्यन कर दिया है। अवमूल्यन सरकार या केंद्रीय बैंक द्वारा जानबूझकर किसी विदेशी मुद्रा की तुलना में अपनी राष्ट्रीय मुद्रा के मूल्य को कम करना है। इससे निर्यात को बढ़ावा मिलता है और व्यापार घाटे में कमी आती है, लेकिन इसका नुकसान ये होता है कि इससे विदेशी मुद्रा में मूल्य वर्गित यानी डिनोमिनेटेड बाहरी ऋण की लागत बढ़ जाती है। दूसरी ओर किसी मुद्रा का मूल्य ह्रास मुख्य रूप से बाजार की शक्तियों के कारण अन्य मुद्राओं की तुलना में राष्ट्रीय मुद्रा के मूल्य में गिरावट कहलाता है।
चिल्का झील। ओडिशा की चिल्का झील में समुद्री एम्फीपोड की एक नई प्रजाति डेमोरचेस्टिया अलांसेसिस की खोज की गई है। ये जीनस डेमोरचेस्टिया से संबंधित है। चिल्का झील एशिया में खारे पानी की सबसे बड़ी झील है, साथ ही दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा तटीय लैगून भी है। ये रामसर कन्वेंशन के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व की पहली भारतीय आर्द्रभूमि है। ये एशिया की पहली आर्द्रभूमि थी जिसे 2002 में मॉन्ट्रैक्स रिकॉर्ड से हटा दिया गया था। मॉन्ट्रैक्स रिकॉर्ड अंतर्राष्ट्रीय महत्व की आर्द्रभूमियों की ऐसी सूची है जिनके पारिस्थितिकीय स्वरूप में परिवर्तन हुए हैं या फिर होने की आशंका है। ये परिवर्तन तकनीकी विकास, प्रदूषण या मानव जनित अन्य गतिविधियों के कारण होते हैं। ये झील नलबाना पक्षी अभ्यारण्य और इरावदी डॉल्फिन के पर्यावास के लिए प्रसिद्ध है। अगला टॉपिक है अराजक पूंजीवाद, एनार्को कैपिटलिज्म। अराजक पूंजीवाद राजनीतिक दर्शन का एक प्रकार है। ये दर्शन राज्य या सरकार की समाप्ति और मुक्त बाजार व्यवस्था में निजी कंपनियों द्वारा नियंत्रित कानून एवं व्यवस्था का समर्थन करता है। पारंपरिक रूप से मुक्त बाजार के समर्थक पुलिस और अदालतों को छोड़कर अधिकतर वस्तुओं और सेवाओं के प्रबंधन को निजी हाथों में देने का समर्थन करते रहे हैं। अराजक पूंजीपतियों का मानना है कि मुक्त बाजार में प्रतिस्पर्धा करने वाली निजी कंपनियां सरकार की तुलना में बेहतर पुलिसिंग और कानूनी सेवाएं प्रदान करती हैं। अराजक पूंजीवाद शब्दावली मर्रे रोथबर्ड ने प्रस्तुत की थी। अगला टॉपिक है काउंटरवेलिंग ड्यूटी सीवीडी। अमेरिका और यूरोपीय संघ ने भारत की आरओडीटीईपी योजना प्रतिक्रिया में भारतीय उत्पादों पर सीवीडी यानी काउंटरवेलिंग ड्यूटी लगाया है। आरओडीटीईपी योजना के अंतर्गत उन निर्यातकों को संबद्ध शुल्क या करों से प्राप्त राशि वापस कर दी जाती है जिन्होंने अन्य योजनाओं के तहत छूट प्राप्त नहीं की है। इन संबद्ध शुल्क या करों में शामिल है स्थानीय कर, कोयला उपकर, मंडी कर आदि। काउंटरवेलिंग ड्यूटी आयातित करों पर लगाए जाने वाला एक तरह का प्रशुल्क है। इसे वस्तुओं का आयात करने वाला देश निर्यातक देश में वस्तुओं के उत्पादकों को दी जाने वाली निर्यात सब्सिडी को काउंटर या ऑफसेट करने के लिए लगाता है। सीवीडी लगाकर आयात करने वाला देश अपने घरेलू उत्पादकों को विदेशी प्रतिस्पर्धा के नकारात्मक प्रभावों से बचाता है। जब कोई देश निर्यात सब्सिडी देता है या आयात करने वाला देश अपनी जांच में इसे सही पाता है तो ऐसी स्थिति में विश्व व्यापार संगठन वस्तुओं का आयात करने वाले देश को सीवीडी लगाने की अनुमति देता है। मुख्य आयुक्त दिव्यांगजन सीसीपीडब्ल्यूडी यानी कि मुख्य आयुक्त दिव्यांगजन ने हियरिंग एड की ऑनलाइन और ओवर द काउंटर बिक्री पर प्रतिबंध लगा दिया है। सीसीपीडब्ल्यूडी का गठन निःशक्त व्यक्ति अधिनियम उन्नीस की धारा सत्तावन के तहत किया गया था। अब इस कानून की जगह दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 को लाया गया है। मुख्य चुनाव आयुक्त दिव्यांगजन सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के अधीन कार्य करता है। इसका उद्देश्य अधिनियम में किए गए उपबंधों के अनुसार दिव्यांगजनों के अधिकारों की रक्षा करना है। मुख्य आयुक्त दिव्यांगजन अर्धन्यायिक प्रकृति के कार्य करता है। इसे सिविल न्यायालय की शक्तियां प्राप्त हैं। ये दिव्यांगजनों के कल्याण के लिए जारी किए गए धन की निगरानी करता है। वो दिव्यांगजन अधिनियम 2016।
के प्रावधानों के लागू होने की निगरानी करता है। अगला टॉपिक है पंगोलखा वन्यजीव अभ्यारण्य। हाल ही में एक रॉयल बंगाल टाइगर को सिक्किम के पंगोलखा वन्यजीव अभ्यारण्य में देखा गया। आईयूसीएन ने रॉयल बंगाल टाइगर को एंडेंजर्ड की श्रेणी में शामिल किया है। पंगोलखा वन्यजीव अभ्यारण्य हिमालय पर्वत की पंगोलखा श्रेणी में स्थित है। ये पर्वत श्रेणी सिक्किम को भूटान से अलग करती है। पश्चिम बंगाल का नेओरा वैली नेशनल पार्क इसे भूटान के टोरसा स्ट्रिक्ट रिजर्व से जोड़ता है। इस अभ्यारण्य में उपोष्ण कटिबंधीय देवदार वन, उपोष्ण कटिबंधीय चौड़ी पत्ती वाले पर्वतीय वन और अल्पाइन आर्द्र चरागाह है। यहाँ ब्राउन डिपर, रेड पांडा और हिम तेंदुआ जैसे जीव जंतु पाए जाते हैं। पंगोलखा वन्यजीव अभ्यारण्य की प्रमुख नदी है चूखा। एक्टोसाइट ने कैंसर रोगियों के जीवन की गुणवत्ता बढ़ाने में उल्लेखनीय परिणाम दिए हैं। न्यूट्रास्यूटिकल ऐसे खाद्य पदार्थ हैं जो बीमारी की रोकथाम और उपचार सहित चिकित्सा या स्वास्थ्य लाभ भी प्रदान करते हैं। एक्टोसाइट रेडियोथेरेपी के साइड इफेक्ट्स को कम करती है। रेडियोथेरेपी कैंसर के उपचार का एक तरीका है। इसके अंतर्गत कैंसर कोशिकाओं को नष्ट करने और ट्यूमर का आकार छोटा करने के लिए रेडिएशन की उच्च मात्रा का उपयोग किया जाता है। एक्टोसाइट को परमाणु ऊर्जा विभाग ने निजी फार्मा कंपनी के साथ मिलकर विकसित किया है। ये टैबलेट भारतीय खाद्य संरक्षा और मानक प्राधिकरण द्वारा अनुमोदित हैं। अगला टॉपिक है पेस मिशन। नासा 2024 के आरंभ में plankton, aerosol, cloud and ocean ecosystem mission launch करने की तैयारी कर रहा है। इसे पेस मिशन के नाम से जानेंगे। ये मिशन विश्व के वायुमंडल और महासागरों का संयुक्त पर्यवेक्षण करेगा। ये मिशन महासागर और वायुमंडल के बीच कार्बन डाइऑक्साइड के आदान प्रदान की प्रक्रिया पर जानकारी एकत्र करेगा। महासागर की सतह पर प्लैंकटन और वायुमंडल में एरोसोल का अध्ययन करके वैज्ञानिक पृथ्वी के स्वास्थ्य के बारे में जानकारी एकत्र करेंगे। इसका उद्देश्य जल संसाधन, आपदाओं के प्रभाव, पारिस्थितिकी के बारे में पूर्वानुमान, मानव स्वास्थ्य और वायु गुणवत्ता के क्षेत्र में अध्ययन के द्वारा समाज को लाभ प्रदान करना है। और आइए अब बात करते हैं सुर्खियों में रहे स्थल के बारे में। पोलैंड, इसकी राजधानी वार्सा है। डोनाल्ड टस्क पोलैंड के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं। पोलैंड मध्य यूरोप में स्थित है। इसकी सीमाएं उत्तर में बाल्टिक सागर, उत्तर पूर्व में रूस और लिथुआनिया, पूर्व में बेलारूस और यूक्रेन, दक्षिण में स्लोवानिया और चेक गणराज्य तथा पश्चिम में जर्मनी से लगती हैं। ये यूरोपीय संघ का सदस्य है। पोलैंड का मुख्य पर्वत है कार्पेथियन, सुडेटेन और टाट्रा पर्वत और प्रमुख नदियां हैं विस्तुला, नीसे, ओडर और मोटलावा। पोलैंड का उच्चतम बिंदु है माउंट रीसी।
अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। और अब हमें यानी विजन आईएएस की पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।